हेलो दोस्तों, नमस्ते। SARLESH KI RASOI में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में आपको शेयर करूँगी बरसात के दिनों में मक्का या बाजरा खेत में या सड़क के किनारे खुद से उगने वाली जंगली सेंध या कचरी की टेस्टी सब्जी बना के दिखाऊँगी। साथ में गर्मा गर्म चाय, लौकी और बूंदी का टेस्टी वाला ठंडा ठंडा और चटपटा रायता। सबसे पहले लौकी का रायता बनाने के लिए लौकी को काट के कुकर में रख देंगे बॉईल करने के लिए। हमारे यहाँ ब्रजवासी क्षेत्र में मथुरा, आगरा, अलीगढ़ साइड में इसे सेंध बोलते हैं और कहीं-कहीं पर इसे कचरी भी बोलते हैं। इसे फल और सब्जी दोनों तरह से यूज करते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। इसमें बहुत सारी विटामिन होती हैं और ख़ासकर इसमें विटामिन सी बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। इसी तरह से आपने कभी जंगली करेले देखे हैं? अब तो इसी तरह की जंगली सब्जियाँ भी बिकने लगी हैं, तो मैंने ये झटपट से ख़रीद ली क्योंकि मुझे बहुत अच्छी लग रही थी ये। भी मैंने धो लिया और इनको भी मैंने अलग से छांट के रख दे रही हूँ। इनको भी मैं काट के रख दूँगी और फिर कभी मौका लगे तो बना लूँगी। एक गोल गोल सुंदर सुंदर करेले बहुत अच्छे लग रहे थे। ये सेंध फल पका होता है तो बहुत अच्छा लगता है, खट्टा मीठा, और इसे नमक के साथ खाया जाए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। इसकी बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती हैं, जैसे कि सब्जी, चटनी, अचार। कचरी की सब्जी को आलू के साथ बनाने जा रही हूँ तो मैं सेंध का छिलका उतारा है और इनको मैंने सबसे पहले चखा है कि कैसी हैं। तो कोई कोई तो बहुत मीठी और खट्टी निकल रही है और कोई कोई कड़वी है। तो मीठी मीठी और खट्टी खट्टी मैंने इधर रख दी है और जो कड़वी है वो इतनी ढेर सारी कड़वी निकल आई हैं। सब्जी काटने के साथ साथ मैंने गर्मा गर्म चाय भी बना के रख लिया और बच्चों से पूछ रही हूँ कि किसी को लेनी तो नहीं है, तो किसी ने हाँ किसी ने ना कर दिया। तो मैंने तीन कप में चाय छान लिया है, तो एक ने भी बोल दिया बाद में कि मुझे भी चाहिए, तो मैंने तीन में से चार कप तैयार कर लिए। तो सभी के साथ चाय पीने के बाद रसोई में झाँक के देखा तो दूध निकला जा रहा था और गैस को बंद किया। ये छोटे-छोटे रसगुल्ले जैसे हरे-हरे करेले, मुझे इनको काटने की जल्दी सी पड़ रही थी क्योंकि मुझे ये देखना था कि अंदर से कैसे निकलते हैं। ये तो वैसे ही करेले हैं जो नॉर्मल करेले होते हैं, अंदर से पके होते हैं तो लाल, कच्चे होते हैं सफ़ेद। कटी हुई लौकी को भी कुकर में थोड़ा सा पानी डाल के गैस पर रख दूँगी और ये उबलती रहेगी। मैंने खड़े-खड़े सारी तैयारी कर ली है। इधर मैंने सेंध को भी काट के रख लिया है और छोटे-छोटे करेलों को भी काट के रख लिया है। अब सेंध और आलू की छौंकने की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए मैंने गैस जलाई, कढ़ाई रखी है, उसमें सरसों का तेल डालेंगे। मुझे पता नहीं है कि सेंध की सब्ज़ी कैसे बनाते हैं, तो मैं पहली बार सब्ज़ी बना रही हूँ। तो आलू और टमाटर के साथ आप यहाँ कैसे बनाते हैं कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना, तो मुझे भी पता चलेगा। सब्जी छौंकने के लिए सबसे पहले जीरा और टमाटर डाला है और थोड़ी सी हरी मिर्ची है और इनमें मैंने बड़े-बड़े टमाटर के पीस डाले हैं, उनको मैं हल्के से तल लूँगी। हल्के से तलने के बाद टमाटर को मैं अलग से निकाल लूँगी। बच्चे ये पूछ रहे थे कि मम्मी ये काय की सब्जी बना रही हो, तो मैंने बोला सेंध। तो बच्चे बोले सेंध मम्मी सेंध क्या होती है, तो मैंने कहा खा के देखना कैसी होती है। सेंध अक्सर खट्टी मीठी होती है। तो मैंने सबसे पहले आलू को छौंका है और उनमें बेसिक मसाले डाले हैं और फिर मैंने आलू को गलने के लिए पानी डाला है और ढक थोड़ी देर के लिए ढक के रख दिया है।
कुछ देर बाद चेक किया है आलू गल गए हैं क्या नहीं, तो आलू गल गए। तो उसके बाद मैंने कटी हुई सेंध डाली है। आलू और सेंध की मैंने सूखी सब्ज़ी बनाई है, तो देखने में तो अच्छी लग रही है। फिर मैंने इसमें ले हुए टमाटर ऊपर से डाल दिए हैं और फिर हरा धनिया काट के डाल दिया है। टमाटर और हरा धनिया डालने से पहले मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया था, मैं आपको वीडियो में नहीं दिखा पाई हूँ। सेंध बोलो या कचरी, आलू की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है और सौंधी सौंधी बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। गर्मा गर्म इसे एक बर्तन में पलट के रख दूंगी और एक पीस कचरी को काट कर दिखाती हूँ गली है क्या नहीं, ये गल गई है और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है काटने के। चलो ठीक है, सब्जी तो बहुत ही बढ़िया बन गई। अब हम रायता बनाते हैं। तो रायता बनाने के लिए मैंने इसमें थोड़ी सी बूंदी डाली है। बूंदी के साथ थोड़ी सी लौकी मैंने उबाल के रखी थी, वो मैंने उसको पीस लिया है और पीसने के बाद इसे डाल दिया है। इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा सेंधा नमक, हम सेंधा नमक खाते हैं तो वही डालेंगे, और थोड़ी सी काली मिर्ची, थोड़ी सी हींग डालेंगे इसमें, थोड़ी सी लाल मिर्ची डालेंगे, भुना हुआ जीरा, भुने हुए जीरों को थोड़ा सा हाथ से रगड़ के डाला है और इसमें चटपटा बनाने के लिए हरी मिर्ची भी डाली है, थोड़ा सा धनिया डाला है। बहुत ज़्यादा टेस्टी रायता बना। वीडियो देखते देखते आप ये ज़रूर बताना कि आप किस क्षेत्र से और किस जगह से देख रहे हो, ताकि मुझे भी पता चल सके कि
मेरी वीडियो के प्यारे प्यारे फैंस देख रहे हैं।
खट्टी मीठी सेंध और आलू की सब्जी और गर्मा गर्म चाय और मेरी बूंदी और लौकी का रायता कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। खाना बनाने की वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले आए। शाम का टाइम है, अब खाना खाने का वक्त हो गया, चलो खाना खाते हैं। आप भी खाओ, हम भी खाएं। नमस्ते।